लोकसभा चुनाव के पहले तमाम राजनीतिक पार्टियाँ अपने अपने समीकरण साधने में जुटी हुई हैं। ओम प्रकाश राजभर के भारतीय जनता पार्टी में आने की अटकलों के बाद ये कहा गया कि कैबिनेट मंत्री संजय निषाद असहज होते हुए दिखाई दे रहे हैं, उनको अपनी जमीन खिसकती हुई दिखाई दे रही है। इसी क्रम में संजय निषाद मछुआरा आरक्षण सम्मेलन आयोजित करने जा रहे हैं। हमारे साथ सुहेलदेव भारती के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं ओम प्रकाश राजभर। ये बताइए सर, लंबे समय से कैबिनेट मंत्री भी हो गए हैं, लंबे समय से सारी चीजें हैं, सत्ता है, पार्टी है उनकी, अब वो एक महासंपर्क अभियान शुरू करने जा रहे हैं, क्या जरूरत पड़ गई इसकी?
देखिए, जिन मुद्दों को लेकर के समाज को अपने ऑर्गेनाइज किया, इकट्ठा किया और समाज ने साथ दिया कि हमको अनुसूचित जाति का दर्जा मिले, उसी बात को लेकर आंदोलन भी हुआ और आंदोलन से लोग संगठित हुए और ये कहा गया कि सत्ता मिलेगी तो हम इसको कराएंगे, तो सत्ता भी मिल गई, मंत्री भी बन गए, सांसद भी बन गए, पुत्र सांसद हैं। तो अब गाजियाबाद में एक वीडियो हमने देखा कि संजय जी गए हुए थे, वहाँ के लोगों ने यही बात कहा कि हमारी मांगें पूरी हो चाहे जो मजबूरी हो। तमाम इस तरह के नारे दफ्ती पे लिख करके लोग वहाँ वहाँ भी देखा हमने, इलाहाबाद में देखा,
वीडियो भी दिखा रहे थे, कुछ बोल भी रहे थे उसमें लोग।
हाँ नहीं, उसमें वो नारे बच्चे जो है वहाँ, जो उनकी पार्टी के ही लोग जो इस बात की डिमांड कर रहे हैं कि हमको अनुसूचित जाति में शामिल करिए, आप हमारे साथ छल कर रहे हैं, धोखा कर रहे हैं, तो उस बात का आक्रोश पूरे प्रदेश में है। पूरे प्रदेश के निषाद समाज के लोग ये चाह रहे हैं कि भाई जो सत्रह जातियों की बात को आप कहते थे उस वो क्यों नहीं कैबिनेट से पास हो रहा है। तो कैबिनेट से पास न होना, लोगों का गुस्सा होना स्वाभाविक है। तो उस गुस्से में थोड़ा मलहम लगाने के लिए तो जनता उनके बीच में जा करके कि भाई हम आंदोलन कर रहे हैं, तो ये आंदोलन क्या कर रहे हो जब सरकार का एक हिस्सा हो, सरकार के एक हिस्सा हो और कैबिनेट मिनिस्टर हो, तो कैबिनेट में नहीं सही तो मुख्यमंत्री से जाकर के बैठ के इस पर बात तो कर लो कि मान्यवर ये हमारे समाज का गुस्सा चढ़ रहा है और दिक्कत होगी, इसको जो है इसमें मूर्त रूप दिया जाए। ये बात मुख्यमंत्री से कहना चाहिए।
मेरी अभी सर संजय निषाद से भी बात हुई, मैंने कहा अब तो सर सत्ता आपकी है, सरकार आपकी है, फिर आप क्यों सम्मेलन आयोजित करने जा रहे हैं? तो कह रहे हैं कि जो हमारी जाति के लोग हैं वो भाजपा से नाराज रहें लेकिन हमसे ना नाराज हों। इसके पीछे क्या तर्क देखते हैं आप?
अब उससे तो तर्क यही है कि हमारे साथ रहेंगे तो नहीं, भाजपा के साथ रहेंगे तो कहीं दूसरी जगह चले जाएंगे। अगर भाजपा के साथ तो समाज नहीं जाना चाहेगा तो जहां कहेगा वहां चले चलेंगे।
सर, ये आपको लगता है कि जो निषाद पार्टी का वो मुद्दा उठा के भारतीय जनता पार्टी में आए, कैबिनेट मंत्री भी बन गए, तो वो ही जाति जो है वो नाराज चल रही है इस समय संजय निषाद से?
भाई उन्हीं से पूछे, गाजियाबाद में उनकी मौजूदगी में उनके खिलाफ नारे लगे, दफ्ती पर लिख करके, उन्हीं की पार्टी के लोग, दूसरे लोग नहीं थे। जैसे लोग कहते हैं भाई विरोधी पार्टी है, विरोधी पार्टी नहीं थे। उनकी डिमांड जो थी, जो आंदोलनकारी थे उनकी पार्टी के ही नेता, तो उनका था कि जो हमको सत्रह जातियों का आरक्षण की बात को करके हमको इकट्ठा किया गया उसको लागू कराया जाए।
और इस पर कोई चर्चा पर चर्चा नहीं रही है, कोई इस पर बैठक नहीं हो रही है, कोई इस पर सरकार की तरफ से कोई पहल नहीं हो रही है। इस बात
ऐसा ऐसा तो नहीं कि आपकी दावेदारी मजबूत है, आपका प्रभाव पूर्वांचल की सीटों पर मजबूत है, इसको चलते वो लग रहा है उनको घबराहट हो रही है कि हम भी एक अपनी ताकत दिखा दें कि हमारे समाज के लोग आपसे नाराज चल रहे हैं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, ये सब चीज़ नहीं है। समाज में गुस्सा अपने हक को लेके है, स्वाभाविक है। देखिए, ये समाज अति पिछड़ा अड़तीस परसेंट वोट है और ये कांग्रेस के साथ लंबे समय तक नाराज हुआ, छोड़ दिया, कांग्रेस हाशिए पर खड़ी हो गई। ये उदाहरण है। ये अति पिछड़ा सपा बसपा के साथ खड़ा था, बसपा का साथ छोड़ा तो बसपा हाशिए पर आजा खड़ी है। Samajwadi party का साथ छोड़ा तो आज Samajwadi party सत्ता से बेदखल है, जो कुछ भी बचा भी है वो भी अब जाने की स्थिति में है। तो ये अड़तीस परसेंट वोट आज के तारीख में बड़ी संख्या में भारतीय जनता पार्टी के साथ।
अच्छा, आपका स्वागत क्यों नहीं करते हैं? अन्य मंत्रियों से बात करी जाए, डिप्टी सीएम से बात करी जाए, कहते हैं Rajbhar का स्वागत है। Sanjay Nishad से जैसे ही पूछा जाए तो वो कहते हैं कि वो अभी स्थिर नहीं हो पाए, इसलिए नेता नहीं बन पा रहे हैं, जीरो हीरो से जीरो हो चुके हैं। इसके पीछे की क्या वजह? आप भी बड़ा भाई कहते हैं, वो भी बड़ा भाई कहते हैं।
देखिए, जो नेता बनने की दस परिभाषा है, तो नेता एक कम नेता मतलब कुर्ता पैजामा जैकेट <laughs> तो तो पहले ही है। नेता दोनी भाषण, तो भाषण तो है ही है। <laughs> और नेता चर्चा में कैसे रहे वो कला तो है ही है। <laughs> तो ये चीज़ नहीं है, वो कोई बात नहीं है। वो अपना पार्टी चला में हम अपना पार्टी चला रहे हैं, सब लोग अपनी अपनी पार्टी अपने अपने लोगों जो
अच्छा, जब से जब से अटकलें हुई कि आपने मुख्यमंत्री से मुलाकात करी, आपकी एक बार भी Sanjay Nishad से बात हुई, मुलाकात हुई, उन्होंने बधाई दी कि भैया आ जाइए या स्वागत है आपका?
नहीं नहीं, हम हम न कभी किसी नेता से मिलते भी नहीं।
पाठक जी से बात हुई लेकिन आपकी
नहीं, बिल्कुल। देखिए, पाठक जी से मिलता हूँ, दयाशंकर जी से मिलता हूँ, गिर, इनसे गिरीश जी से मिलता हूँ, केशव मौर्य से मिलता हूँ।
सबने बधाई दी आपको मिश्रा बधाई दी दयाशंकर जी ने,
बधाई शादी थी उसकी बधाई लोगों ने दिया।
नहीं पार्टी में आप आइए, स्वागत है आपका इसको।
तो सब यही चाहता हो कि ये लोग मालिक है। <laughs> ये अरे भाई,
नहीं, लेकिन फिर भी इंसान ने संजय निषाद, लेकिन Sanjay Nishad से कोई बात नहीं हुई।
हमसे कोई बात नहीं, न मुलाकात इधर है,
अच्छा, mayawati जी ने कहा है कि इस बार जो है आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों को टिकट नहीं देगी, वो उम्मीदवारों को ढूंढ रही है। तो लग रहा है आपको कि एक नया पैतरा है बसपा का लोकसभा चुनाव के पहले?
कोई पैतरा नहीं है। देखिए, ऐसा है ना, अभी हम लोग खड़े हैं, यहीं बैठे सब लोग हैं ना, अब यहाँ दस नाल बंदूक लेके दूसरे फायर करें तो सब भागे लगी, <laughs> समझ रहे हैं ना। तो शेर से शेर को लड़ाना पड़ेगा, शेर के सामने खड़ा कर देंगे सियार तो खड़ा होगा।
फिर कौन? ओम प्रकाश Rajbhar?
नहीं, हम नहीं महाराज, जैसे जो आपने बात किया कि माफिया और वो तो वो पुलिस के रिकॉर्ड में माफिया गुंडा अपराधी है ना, नेता के निगाह में तो वोटर लिस्ट में वो तो मतदाता है, तो जिसका नाम वोटर लिस्ट में है तो चुनाव लड़ेगा।
कोर्ट सजा दे दे, हम लोग चुनाव नहीं लड़ा सकते।
अच्छा सर, सपा की रणनीति है, सपा कह रही है कि अब हम भाजपा के प्रत्याशियों को उतारने के बाद अपने प्रत्याशी उतारेंगे। उसको लग रहा है कि अगर गठबंधन हो गया तो पूर्वांचल से मजबूत आप हैं, तो वो कह रही है वहां से हम ब्राह्मण उतार देंगे। कैसे देख रहे हैं रणनीति को इसकी?
ये कहा था ब्राह्मण उतार देंगे।
Akhilesh yadav कह रहे हैं कि अगर दोनों का गठबंधन होगा तो पूर्वांचल में आपका दावा मजबूत है, तो वहां से प्रत्याशियों को लेकर वो चयन करेंगे, लेकिन पहले इंतजार करेंगे भाजपा के प्रत्याशी उतारने का। कोई असर पड़ेगा इसका?
विनाश काले विपरीत बुद्धि। जब हाँ, 2022 में परशुराम जी की मूर्ति लगाए, लंबा फरसा लगाए। एक किंवदंती है देश में कि 21 बार परशुराम ने छत्री विहीन धरती को किया। अब क्या सच्चाई हम नहीं, लेकिन एक किंवदंती है। आपने फरसा लगाया, परशुराम जी की मूर्ति लगाया। अब बताइए, दुविधा में दोनों गए, <laughs> माया मिली न राम। अब राम के वंशज ब्राह्मण जो पुजारी हैं, लाखों लोगों को रोजी रोटी भगवान राम से मिल रही है, न कि परशुराम से मिल रही है। तो परशुराम के नाम पर क्यों उड़ देंगे? वो राम के नाम पर उड़ देंगे। परशुराम के नाम पे क्या लोगों की रोजी रोटी चल रही है पूजा पाठ में? किसी की नहीं, हम तो देखते, तो क्यों उड़ देंगे? और ब्राह्मण कम्युनिटी आज के तारीख में BJP के साथ खड़ी है, बेमतलब का न चिल्लाए वो।
तो Rajbhar किसके साथ खड़े होने वाले हैं सर? सब सब लोग इंतजार कर रहे हैं।
मस्त मौला है, जिधर है चल देंगे उधर है सही। <laughs>
चलिए, बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद थे ओम प्रकाश राजभर, और उनका कहना यह है कि विपक्ष कुछ भी करे लेकिन भारतीय जनता पार्टी का दावा मजबूत है। हालांकि उन्होंने अभी भाजपा में आने के अटकलों को लेकर पूर्ण रूप से विराम दिया।
लीजिए चाय भैया, आप लीजिए चाय।
लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट अरविंद के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.